जय राम, जय सिया राम, jay ho bagheshwar dham sarakar। मेरे प्यारे सभी भक्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को लहसुन के कुछ तांत्रिक उपाय बताएंगे। हाँ ठीक है, लहसुन तो एक तामसिक भोजन में आता है, लेकिन लहसुन के कुछ ऐसे तांत्रिक उपाय भी है जिसका यदि सही तरीके से सही समय पर कुछ कर लेते हैं, उन उपायों को कर लेते हैं, तो यकीन मानिए आपके जीवन से सभी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। लहसुन तो खाने के स्वाद को बढ़ाता ही बढ़ाता है, लेकिन यदि इसके कुछ तांत्रिक उपायों को कर लेते हैं तो यह आपके सोए हुए भाग्य को भी जगा देता है, आपके जीवन के सारे के सारे दुख को हर लेता है। आर्थिक तंगी से परेशान है तो सारे के सारे पैसों की समस्या को खत्म कर देता है। घर में कभी पैसों की तंगी से परेशान नहीं होंगे। जी हाँ, लहसुन का यह अनोखा उपाय आपको रातों रात karonpati बना सकते हैं। लेकिन इससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप bagheshwar baba के भक्त होंगे तो कम से कम इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। वैसे आज के इस वीडियो में पूरा का पूरा मैं लहसुन के कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय बताएंगे जिससे आपके जीवन के सारे के सारे दुख दर्द भूल जाएंगे। इस वजह से आप इस वीडियो में जितना भी बातें बताई जाएंगी ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। क्योंकि कहा ही जाता है अधजल गगरी छलकत जाए, तो आधा अधूरा ज्ञान तो बिल्कुल ही खतरनाक होता है। इस वजह से आप इस ज्ञान को पूरा का पूरा जरूर लीजिएगा। तो चलिए हम आखिर लहसुन के क्या चमत्कारी उपाय, उन एक एक उपाय को शुरू करते हैं। पहला नंबर की बात है, यदि आपके घर में पैसों की दिक्कत रहती है, पैसों की समस्या बनी रहती है, माता लक्ष्मी का आगमन बंद हो गया, तो आप जो है इस लहसुन का उपाय एक बार जरूर कर लीजिएगा। इस उपाय को शनिवार के दिन करना है, ठीक है। शनिवार के दिन करना क्या है आपको, पर्स सभी लोग रखते होंगे, चाहे महिला हो या पुरुष हो, तो पर्स में एक लहसुन की कली रख लेना है, ठीक है। पर्स में एक लहसुन की कली रखना है। कब रखना है? शनिवार के दिन आपको रखना है, ठीक है। शनिवार के दिन शनिदेव का मंदिर हो या शनिदेव का मूर्ति, उसके सामने आप जो एक लहसुन रखिए, एक लहसुन की कली, और वहाँ पर पूजा प्रार्थना शनिदेव का करके आप उस लहसुन के कली को उठा करके अपने पर्स में रख देना। लेकिन याद रखिए, जब आप लहसुन की कली रखें तो कोई देखे नहीं, और जब तक आपके पर्स में रहे कोई भी किसी का भी नज़र नहीं पड़ेगा। अगर किसी ने देख लिया, अगर पूछ लिया कि लहसुन की कली क्यों रखे हो, तो बस उस दिन से आप पर यह कार्य करना बंद कर देगा, किसी का नज़र नहीं पड़े। इस वजह से छुपके से आप अपने पर्स में रखिए, हंड्रेड परसेंट धन की समस्या जो थी वह दूर हो जाएगी। दूसरा नंबर का जो उपाय है, ध्यान से सुनिएगा। घर में कुछ ऐसी समस्याएं बनी रहती है जो बिल्कुल ही खत्म होने का नाम ही नहीं लेती हैं, तो आपको इसके लिए क्या करना है, लाल रंग का कपड़ा लेना है, ठीक है। लाल रंग का कपड़ा लेना है और उस कपड़े को बिछा करके उस पर जो लहसुन की दो कली रखना है, ठीक है। दो कली रख एक पोटली बना लेना है, ठीक है। एक पोटली बनाने के बाद उसको घर के जमीन के नीचे दबा करके रख देना। लेकिन इसको करना कब है? शनिवार के दिन ही करना। सबसे पहले शनि देव के मंदिर में जाकर के आपको प्रार्थना करना है और जिस भी समस्या हेतु आप कार्य करना चाहते हैं उसके लिए शनिदेव से प्रार्थना करिए। और आप जो लाल रंग के कपड़े पर लहसुन की दो कली रख करके पोटली बना करके जमीन के नीचे अपने घर में दबा देना है और शनिदेव से प्रार्थना करते रहना है। इस काम को करने से आपके जीवन में जो शनि दोष लगने वाले थे या शनि दोष की वजह से जो समस्याएं आ रही थी, धीरे धीरे सब कुछ समाप्त हो जाएगी और आपके जीवन में खुशियों का माहौल आ जाएगा। तीसरा नंबर का जो उपाय है, यदि आपके घर में पैसा नहीं टिकता है, बेफिजूल के खर्चे होते, सौ रुपया कमाते दो सौ रुपया खर्चे हो जाते, आप पैसा कमाते हैं लेकिन बरकत होता ही नहीं था, आप जो इस उपाय को एक बार जरूर करिएगा। बहुत ही सिंपल सा सरल उपाय, लाल कपड़ा, ठीक है। लाल कपड़ा आपको लेना है, मार्केट से लेके आइए, नहीं है तो लाल कपड़ा लाइए और उस पर जो लहसुन की तीन कली रख देना है, ठीक है। लहसुन की तीन कली रख करके उसका एक पोटली बना लेना है, ठीक है। पोटली बना करके आपको इस पोटली को ले जा करके गले में, तिजोरी में, भंडार घर में, जहां पर भी आप बरकत करना चाहते हो उस जगह पर ले जाकर रख दीजिए। यकीन मानिए माता लक्ष्मी की कृपा अवश्य ही बरसेगी और आपके जीवन में धन धान की वृद्धि होगी। अगला नंबर का उपाय है, यदि आप कोई व्यापार करते हो, कोई दुकान करते हो, कोई नौकरी पर हो, कोई व्यापार में हो, कोई बिजनेस हो, किसी प्रकार का कोई काम धंधा हो और वहां पर आपको फायदा कम हो रहा है, नुकसान ज़्यादा हो रहा है, जिसके वजह से आपका जो है व्यापार दिन पर दिन घाटे में जाता जा रहा है, तो आप जो इस लहसुन का एक बार उपाय जरूर करें। बहुत ही सिंपल सा उपाय है, आपके व्यापार पर हो सके किसी की नजर दोष लग गई, किसी ने कुछ टोना टटका कर दिया हो, कुछ ऐसा भी हो सकता है, तो बहुत सिंपल सा उपाय है, लाल कपड़ा का ले लेना है। लाल कपड़ा लेने के बाद आपको उस पर जो लहसुन की पांच कली रखना है, पांच कली रख करके उसका एक पोटली बना लेना है। इस काम को शनिवार के दिन करना है, ठीक है। शनिवार के दिन पोटली बनाने के बाद आपका जो दुकान हो, जो व्यापार हो, जहाँ पर नौकरी करने जाते हो, जहाँ पर भी अपना काम धंधा करते हैं, उसके मुख्य द्वार पर आपको बांध देना है। जो भी आपके व्यापार में या किसी का नज़र बार बार लग रही हो, हंड्रेड परसेंट आपके बाद अगर नज़र लगी भी होगी तो छुटकारा हो जाएगा, नज़र किसी की नहीं लगेगी, जिसके वजह से आपका जो व्यापार है दिन दूना रात चौगुना बढ़ने लगेगा। पांचवा नंबर की बात है, आपके घर के कोई बच्चा है, उसको नज़र लग गई हो, तो नज़र लग गई हो तो नज़र में तो यह बहुत ही कारगर उपाय है। नज़र जब लग जाती है तो बच्चा बिना मतलब का रोता है, बीमार हो जाता है, दवा खाता है लेकिन काम नहीं करता है। यदि ऐसी समस्या है तो आप इस उपाय को करिएगा, बहुत ही कारगर उपाय है। सात लहसुन की कली लेना है, ठीक है, सात लहसुन की कली और उसके साथ में जो है आपको मरचा, खड़ा मरचा ले लेना है, सूखा मरचा लेना है, ठीक है। दो सूखा मरचा ले लीजिए और सात लहसुन की कली ले लीजिए, ठीक है। उसको ले करके और जिसको भी नज़र लगा है, जिस भी बच्चे को, उसके सर पर से सात बार घुमा देना है।
और सात बार घुमाने के बाद आपको ले जाकर इसको जला देना है। बस नज़र दोष तो हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो जाता है। ऐसा हमारे घर के दादी नानी हमेशा किया करती थी। जब किसी बच्चे को नज़र लग जाता तो उनको ऐसा लगता था कि हाँ नज़र लग गई है, तो तुरंत जो भगवान का नाम लेकर के मर्चा लेकर के घुमा करके आग में डाल देती थी। तो ऐसा जो ठीक आप लहसुन के भी साथ कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट यह उपाय जो कारगर होता है। छठवां नंबर का जो उपाय है सुख समृद्धि के लिए। आपके घर में सुख समृद्धि बिल्कुल ही नहीं आ रही है, किसी की नज़र लग गई है, जो आपका अचानक से सुख समृद्धि आया है, धन संपदा आई है और आपके धन संपदा पर किसी की नज़र लग गई है, लोग जलने लगे हैं, दुश्मनों की संख्या बढ़ गई है, आपका जो है बढ़ रहा है, दिन दुनी रात चौगुनी वृद्धि हो गई, जो दूसरे लोगों को देखा नहीं। यदि ऐसी समस्या आपके साथ भी है तो आप जो इस उपाय को करिएगा। आपको एक डंडी लेनी है, ठीक है, एक डंडी लेना है या ब्रूमस्टिक ले लीजिए, एक डंडी वह जो है बांस का हो चाहे कोई भी हो, एक सीधी डंडी हार्ड हो, उसमें सात लहसुन की कली जो गूंथना है, ठीक है। इस उपाय को शनिवार के दिन ही करना है। शनिवार के दिन एक डंडी में सात लहसुन की कली को गूंथना है और उसको छत पर ले जा करके रख देना है। यदि आप छत पर ले जा करके रख देते हैं तो किसी का भी यदि नज़र जो आपके घर पर आपके सुख समृद्धि से लग रहा था वह सब कुछ नज़र जो है ख़त्म हो जाएगा और आपका व्यापार में, आपके नौकरी में, आपके हर तरीके से वृद्धि ही वृद्धि होगा। छठवां नंबर का जो उपाय है, लड़ाई झगड़े वाले उपाय। पति पत्नी के बीच में लड़ाई होते रहते हैं, बाप बेटा के बीच में, बेटा बेटी के बीच में, अलग अलग जो है प्रकार के कला बने रहते हैं। बेटा आपका बात नहीं मानता है, मोबाइल दिन भर चलाता रहता है। तो ऐसी यदि समस्या है तो आप जो इस उपाय को एक बार जरूर करिए। इस उपाय को आप हो सके शनिवार को चाहे तो शनिवार को कर सकते हैं या मंगलवार को चाहे तो मंगलवार को कर सकते हैं, ठीक है। आपको करना क्या है, बस कुछ सरसों के दाने ले लेना है, ठीक है, सूखा मिर्चा ले लेना है, दो सूखा मिर्चा ले लीजिए, कुछ सरसों के दाने, दो सूखा मिर्चा और एक लहसुन की कली ले लेना है और इसको जो है ले जाकर के क्या करना, अपने घर में जला देना। यदि आप जो इस उपाय को शनिवार या मंगलवार के दिन करते हैं तो आपके घर में जो गृह कलेश हो रहे थे वह सब कुछ शांत हो जाएगा, आपके घर परिवार में प्यार बढ़ेगा, शांति बढ़ेगी तथा प्रेम व्यवहार सब कुछ बढ़ेगा। अगला नंबर के यदि उपाय देखा जाए कि आपके घर में किसी भी परिवार के सदस्य को सोते वक्त डरावने डरावने सपने आते हैं, भयभीत होते हैं, सपने में उठ करके बैठ जाते हैं, सपने में चलने लगते हैं, तो आप जो इस उपाय को करिएगा। सोने से पहले इस उपाय को करना है। क्या करना है, तीन कली लहसुन के लेने हैं और लहसुन की तीन कली ले करके आपको तकिए के नीचे जो दबा करके रख देना है और सुबह होते ही आपको उस कली को ले जा करके चौराहे पर फेंक देना है, जहां पर चार रास्ते मिलते हो उस जगह पर ले जाकर फेंक देना। और जब फेंकते हैं तो तुरंत आप वहां से पीछे मुड़ जाइए और घूम करके पीछे नहीं देखना है, नहीं तो काम नहीं करेगा। पीछे नहीं देखना है और आपको सीधे अपने घर पे चले आना है, ठीक है। तो इस काम को यदि आप करते हैं तो सोते समय जिसके भी साथ किए हैं उसके जीवन में कभी डरावने सपने नहीं आ सकते। इस उपाय को यदि शनिवार को करते हैं, मंगलवार को करते हैं तो बहुत ही कारगर उपाय होता है।
यदि नौवां नंबर का उपाय देखा जाए तो यदि आपके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा का घर कर गया हो, आपके घर में निगेटिव एनर्जी का वास हो गया, भूत प्रेत ऐसा लग रहा है, कोई चुड़ैल का साया लग रहा है, तो बस बहुत ही सिंपल सा सरल उपाय है, आप उसको बहुत ही आसानी से हटा सकते हैं। हमेशा बीमारी बनी रहती हो, दवा कराते हो काम नहीं करता, ये सब चीज़ें पहचान की है, क्योंकि जब भूत प्रेत या कोई नेगेटिव एनर्जी का साया रहता है तो दवा जो काम नहीं करती है और स्थिति और ही ज़्यादा गंभीर होती जाती है। इस उपाय को करिए, हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा। घर के चारों कोने में, ठीक है, घर के चारों कोने में आपको लहसुन की एक एक कली रख देना है, ठीक है। घर के चारों कोने में लहसुन की एक एक कली रख देंगे तो आपको घर में जो नकारात्मक ऊर्जा का वास बना हुआ था वो खत्म हो जाएगा। अचानक तो खत्म नहीं हो सकता है, लेकिन इसको प्रत्येक सप्ताह में क्या करना है, इसको बदलते भी रहना है। हर सप्ताह में एक बार इसको बदलते भी रहना है। यदि आप इस उपाय को पाँच से छः बारी करते, कुछ दिन बस करते ही आपके जीवन से सारे के सारे जो नकारात्मक ऊर्जाएं थी, जो धन संबंधी समस्याएं हो रही थी, सब कुछ ठीक हो जाएगा और आपका जीवन में सुख समृद्धि ऐश्वर्य सब कुछ प्राप्त होने लगेगा। तो मैंने आज की इस वीडियो में मैंने लगभग आपको नौ से दस उपाय लहसुन के जो उपाय बताए, बहुत ही कारगर उपाय। यदि आपको भगवान के प्रति आस्था होगा, भरोसा होगा और इन उपायों को भगवान का नाम लेकर के, bagheshwar baba का नाम लेकर के यदि आप करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपके ऊपर भी यह उपाय कारगर होगा और आप अपने जीवन में अधिकतम ऊंचाई तक प्राप्त करेंगे।